हेलो स्टुरेंट्स आज का हमारा टॉपिक होने वाला है ओन दे रूल ओफ दे रोड इस चैप्टर को हम पूरा कम्प्लीट करने वाले हैं इस एक वीडियो में इसमें हम इस चैप्टर की पूरी समरी कवर करेंगे उसके पाद इसके क्योशन अंसर और और इसके चूश्ट गरेक्ट मुल्टिपल चोईस क्योशन चलिए बिना तेरी किया स्टाट करते हैं ओन दे रूल ओफ दे रोड वस विटन बाई एजी गार्डिनर यह इनके इसके राइटर है अब हम इसकी समरी देखते हैं और फेट लेडी वस वाकिंग विधर बास्केट इन दे मिजल ओफ दे स्ट्रीट पेट्रोग्रेड विदाओट कैरिंग फो ट्राफिक यानि कि एक मोटी सी ओरत बिना ट्राफिक की परवा किये एक पेट्रोगेड गली से जा रही थी अपनी टौक्री को लेकर उसे एक्सिडेंट होने का यह अपने साथ कोई भी दुर्गतना घटित हो जाए इस चीज़ का कोई भी डर नहीं था किसी ने उसे रोका भी लेकिन वो यसा कहती है कि मुझे पूरी आजादी है मैं जहां चाहूं वहां जानेगी Everybody has liberty to do whatever he likes but it would create a choice यानि कि हर किसी को पूरी स्वतन रता है कि वो जहां कहीं भी जाना चाहे वो जा सकता है लेकिन उसका ऐसा करना उसके लिए खत्रा पेदा कर सकता है If someone does like that lady then there will be disturbance in the society and the whole society will be disturbed and without rule it will convert into a lawless move यानि कि अगर सभी लोग ऐसे इस ओरत को देखकर और भी society के लोग ऐसा करने लगे तो कैसे समाज चलेगा समाज में व्यवधान होगा समाज में ठीक से कोई भी काम नहीं हो पाएगा अगर हम नियमों का पालन नहीं करेंगे तो कि व और है वाने हैं प्रेंख यूज ओ अधर में एंज़ोई लेयर लिबाथी यानि की प्रत्य को यारी हर किसी को अपने आजजादी का दूसरों के साथ तालमेल बिठाना होगा ताकि दूसरे व्यक्ति भी अपनी आजादी का उपयोग कर सके We have to take care of others, then they will take care of us यानि कि अगर हम दूसरों का ध्यान रखेंगे, तो दूसरे हमारा भी ध्यान रखेंगे If we want to run the society smoothly, then we have to think of others यानि कि अगर हमें हमारे समाज को सही राह पर चलाना है, तो हमें भी दूसरों के बारे में सोचना होगा Leave and let live, यानि जीयो और जीने दो Should be the motto, यानि हमारा एक उद्देशिय होना चाहिए कि जीयो और जीने दो The writer points out towards us that sacrifice for others brings happiness to us यानि कि poet इस पूरे इस case में ये बताना चाहता है कि दूसरों के लिए अगर हम sacrifice यानि कि त्याग करते हैं तो उससे हमें खुशी यानि प्रसनिता प्राप्त होगी चलिए अब हम आगे देख लेते हैं इसके choose the correct options Number 1 I am going to walk where I like Who said this? किस ने कहा था कि मेरी मुझे जहां अच्छा लगेगा मैं महां जाऊंगी ये उस लेडी ने कहा था Number 2 In the midst of an earthquake, one can enjoy reading a book on Correct answer is this from Shandy Number 3 What is the pseudome of A.G. Gardiner? यानि A.G. Gardiner का पूरा नाम क्या था? तो उनका पूरा नाम था Alpha of the Flo Next is On the rule of the road is an essay about ये essay किसे related है? Traffic rules, road accidents, liberty and its limitations manners and mannerisms of the people on the road Correct answer is liberty and its limitations Fifth है The style of the essays Essay की style क्या है? Essay की style है? Conversation है इसमें conversation हुई है On the rule of road Has in it the element of Answer is Humor Picardly circus is ये circus London में है Hon Tuki mentioned in the essay is a Person One must have social liberties So that private liberty must be cutlet By on the rule of the road The writer means Answer is D Liberty that can be taken by citizens Okay, अब हम इसके short answers देख लेते हैं What is meant by the rule of the road? Rule of the road से क्या मिनिंग है? Answer is It states the rule how for passengers and vehicles should make use of the road for safety and convince यानि की ये ये रूल बताता है कि पेदल चलने वाला यात्री वहन, सुरक्षा व सुविधा के लिए सड़क का उपयोग या प्रयोग कैसे करें Next is Why is it essential to observe the rules of the road? यानि की सड़क के rules को ध्यान में रखना क्यों जरूरी है? We must observe the miles of the road to run the society and enjoy the liberty यानि की हमारी सुतन्रित्र का आनन्द लेने और समाज को सही तरीके से चलाने के लिए सड़क के नियमों का ध्यान रखना जरूरी है Why should we respect the rights of the small people? यानि की हमें छोटे लोगों के अधिकारों का संबन क्यों करना चाहिए? We should respect the rights of the small people so that they may enjoy their liberty and they will also respect all यानि की हमें भी छोटे लोगों के अधिकारों का सम्मान करना चाहिए ताकि वे अपने आजादी का अनन्द ले सके और वो हमारे अधिकारों का भी आदर करें Fourth है, What does the author mean when he says that by observance of the rule of the road we pass judgment upon ourselves? यानि की लेखक जब यह कहता है कि सड़क के नियम के पालन का हम स्वयम निर्णय करते हैं इसका क्या आशा है? The author means that we decide ourselves that we are civilized or uncivilized यानि की लेखक का असान सा आशा है कि हम स्वयम यह फैसला करते हैं यानि हम खुद यह फैसला करते हैं कि हम सब यह हैं या सब यह हैं Number 5 Why does the author criticize the motorist with the aggressive bowling horn? यानि की लेखक अक्रात्मक धमकाने वाले सिंग के साथ मोटर चालक की आलोचना क्यों करता है? They do this act deliberately and arise the anger in the people वे इसकारी को जान बूच कर करते हैं और लोगों को क्रोध, लोगों का जो क्रोध होता है यानि लोगों का गुस्सा बढ़ाते हैं What is social sense? The social sense is to leave and let leave यानि की सामाजिक ज्यान क्या है? सामाजिक ज्यान है जीयो और जीने दो चलिए, question number seven What is the essay on the rule of the road about? यानि की सडक का नियम निभन किसके बारे में है? The essay on the rule of the road is all about liberty and its limitation जैसा कि हमने multiple choice में देखा कि ये निभन सडक का जो नियम है यह स्वच्छन्दता और इसकी सीमाओं की विशय के बारे में है Describe the possible consequence of the old lady walking down the middle of the road यानि की व्रद्य महिला ये बूडी महिला सडक के बीचों भी चल रही है तो इसके क्या-क्या दुश परिणाम हो सकते हैं उसका हमें वर्णन करना है यानि की बूडी महिला के सडक के बीचों भी चलने से सार्व भूमिक अव्यवस्था हो जाएगी और इससे सामाजिक अराजकता होगी चलिए नेक्स देखते हैं अगर पिकाडिली सरकस में क्या होगा जब वहाँ पर कोई भी पुलीस वाला यानि कोई भी सिपाही नहीं हो तो यानि कि यदि पिकाडिली सरकस चोराहे पर कोई भी सिपाही न हो तो महां उथल पुथल मच जाएगी और आप उसे कभी पार नहीं कर पाओगे वाट इस दा सुडाम ओफ काडिनर यानि कि गाडिनर जो कि इसका पॉएट है उसका नाम बताना है उसका जो सर नेम जिसे हम बोल सकते हैं फुल नेम बोल सकते हैं तो गाडिनर का नेम था अलफा ओफ दो प्लाग चलिए अब हम इसके लोंग आंसर टाइप क्योशन देख लेते हैं नम्मर वन वाट विल हैपन इव पुलिसमेन एड़ बीजी क्रोसिंग दस नौट इंटरफेर विद इंडिविडियल लिबर्टी ओफ क्रोसिंग दा रॉडड़ विल यानि कि यदि वह व्यस्त सडक के बीच खड़ा पुलीस करमी सडक पार करने की हमारी स्वतंत्रता में ह ट्रैफिक पुलिसमेन हैं वहां पर ट्रैफिक का ध्यान नहीं रखेगा तो क्या होगा इव पुलिसमेन एड़ बीजी क्रोसिंग दस नौट इंटरफेर विद इंडिविडियल लिबर्टी ओफ क्रोसिंग दर रोड एट विल देर वोड बी अग्रेट कंफीशन एंड कुछ भी हो सकता है तो इफ यू वांट आ सोशल ओडर विच मैंक यू लिबर्टी और रियालिटी प्राइविट लिबर्टी शुट बी कॉटल्ट नेक्स्टीज वोट दस्था ओथर मेंस लिबर्टी ट्रंग यानि की लिबर्टी ट्रंग से लेखक का क्या भी प्राय है यानि की लिबर्टी ट्रंग से लेखक का यही अभी वराय है कि लोग केवल अपनी स्वतंतृता यानि अपनी लिबर्टी के बारे में सोचते हैं और वे अपनी जिम्मेदारियों के बारे में तथा अपनी सीमाओं यानि अपनी लिमिटेशन के बारे में सोचते ही नहीं है यानि कि वो ये अपनी आजादी के लिए तो सोच लेते हैं लेकिन उसके अलावा हमारी जो समाज के प्रती जिम्मेदारी है और जो हमारी एक सीमा है वो उसके बारे में नहीं सोचते हैं यानि कि वह इसका एक्जामपल हमने अभी ही ऐसे में लिया कि वो जो बूरी महिला थी जो सड़क के बीचों भी चल रही थी वह केवल अपने बारे में सोच रही थी कि अब उसकी सुविधा के हिसाब से काम हूँ उससे बिलकुल परवा नहीं थी कि उसकी जो आज़ादी है उसकी जो सीमाएं है वो उसका उलंगन कर रही है तो उसे इसा नहीं करना चाहिए यानि कि वो अपनी सीमाएं पार कर रही थी यानि कि यहाँ पर गार्डिनर ने एक बहुत ही ठोस उधारन दे कर समझाया कि किस तरह आजादी भी व्यक्तिकत तथा सामाजिक होती है Question No.3 Write a note on Gardner's style यानि कि Gardner की जो यह शेली है इस निभन्द की उस पर हमें टिपड़ी करना है His essays are uniformly elegant, graceful and humorous यानि उनके निभन्द एक समान रूप से सुन्दर, आकरशक और विनोधी है His style of writing essay is very unique उनकी निभन्द की शेली बहुत अनूठी है He is able to teach the basic truths of life is an essay and amusing manner यानि कि वे जीवन के अधार बुद्स सच को भी बड़े आसान और मनोरंजक तरीके से पढ़ाते His writing reflects two moods उनकी जो लेखन की शेली है वो तो भाव प्रदर्शित करती है The combative and gentle यानि की प्रतीरोधक और सुशील His essay is written in simple, conversational and direct style and is marked by narration, description and reflection with the touch of humor यानि की उनके द्वारा लिखेत निभन्द शेली बड़ी ही आसान, सीधी और संभोधित होती है तथा उनका कथन, व्याख्या और प्रतिभीम बड़ा रोजचक होता है His style is highly brilliant, easy, clear, lucid and flexible यानि की उनकी शेली बड़ी बोधिक, सीधी, सरल और लचीली है His language is dignified and vocably is drawn from the common everyday speech यानि की उनकी भाषा बड़ी संभुत है तता शब्द कौश रोज मनरा के बादशीत के विशय से लिया गया है He select the precious and vivid words and within the compression of the readers यानि की वे यथा तत्य थता सजीव शब्दों को चुनते हैं जो पाठक की समझ में बड़ी आसानी से आ जाते हैं यानि की उनका जो शब्दों का चैन है वो पढ़ने वाले को आसानी से समझ आ जाता है वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सिस्क्राइब कर दीजिए मगर इस चैनल पर आपको हार टोपिक से रिलेटेड वीडियो मिल जाएंगे आप हमें कमेंट करके बताइए अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए किसी चाप्टर की एक्स्प्लेनेशन या क्योशन आंसर एक्ससाइस वगेरा आप चाहते हैं कि हम आपको एविलेबल करवाएं तो आप हमें जरूर कमेंट करके बताइए थैंक्स फॉर वचिंग दिस वीडियो